साथियों, Goa की अपनी एक खास संस्कृति और पहचान है और Goa सबको साथ लेकर भी चलता है। जिनको Goa की संस्कृति की परवाह नहीं है, उन्होंने Goa को अपने भ्रष्टाचार का, लूट तंत्र का एक बहुत बड़ा एटीएम बना करके रखा था। लेकिन भाजपा ने Goa के लिए Swayampurna Goa, Swayampurna Goa का मंत्र दिया। भाजपा ने समग्र विकास की बात की, सबके लिए बराबर विकास की बात की, क्योंकि विकास को टुकड़ों में जाति, धर्म, मत, मजहब, भाषा, क्षेत्र के नाम पर बांटा नहीं जा सकता। अगर नॉर्थ Goa का विकास होगा तो साउथ Goa का Goa भी आगे बढ़ेगा। अगर साउथ Goa में काम होगा तो नॉर्थ को भी उसका लाभ मिलेगा। और मुझे बताया गया कि आप जैसे यहां इकट्ठे हुए हैं, साउथ Goa में भी वर्चुअली बहुत बड़ी मात्रा में अलग-अलग स्थान पर लोग आज इकट्ठे होकर के इस कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़े हैं। मैं साउथ Goa के भाइयों बहनों को भी प्रणाम करता हूं। इसी तरह अगर जब हम Goa के पर्यटन की संभावनाओं की बात करते हैं तो उसके लिए Goa को हर क्षेत्र में विकास की जरूरत है। अगर यहां अच्छी सड़कें नहीं बनती, नई सुविधाएं नहीं बनती, तो पर्यटक यहां आना पसंद करते क्या? कोई टूरिस्ट आते क्या? यहां की हालत अगर खराब होती तो कोई आता क्या? इसलिए भाजपा सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर के इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास का नया अभियान चलाया हुआ है।
Goa state infrastructure development corporation के माध्यम से मार्सेल और पेडने में बस डिपो बनाए गए हैं। तीन हजार करोड़ की लागत से मोपा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का काम चल रहा है। देश और दुनिया के पर्यटक अब ज्यादा आसानी से गोवा आएंगे, यहां टूरिज्म को गति देंगे। साथ ही इससे गोवा में दूसरे उद्योगों में, व्यापार में निवेश के रास्ते भी खुलेंगे। गोवा में एक मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाने का काम भी तेज गति से चल रहा है।